ख़बर आजम गर्जन पर से जना बोड़न फुशेतर के कोईलसा की खंड शिक्षायतकारी कारणे पर अडेवा के प्रदेश मंत्री वा असायतकार कभी विजे प्रताप यादों के दिश्टा में श्त्रधांजली सवा का अरुजन किया गया इस उसे पर प्रात्मिक शिक्षक संग कोईलसा के सिच्षकों ने कुसुम यादों के असायमिक निधन पर परिवार को सयोकराशी के उप में एक लाख चाले सुजा गया पुरोकाबिनेट मंत्री बलवा म्यादों की बहुँ प्रात्मिक शिक्षक कुसुम म्यादों के निधन पर सोक सभा का आयोजिन किया गया जिसमे राष्टपती, पुरुषकार, प्राप्ट, शिक्षक, उधैरास, स्यादों ने उनके व्यक्तित पर प्रिकाश डालते वे कहा कुसुम का चरितर बड़ा ही उत्तम था आज के जमाने में ऐसी महला समाज के लिए आदर्श महला है हमें उनसे सीखने की जरुवत है अद्धेक्षता कर रहे पटेवा के मंत्री विजे प्रताप यादों ने कहा उनका व्यक्तित हमेसा समाज के लिए प्रेणा का इस्तरोत है उन्होंने समाज में करतोब निष्टा और समाज के प्रती अपनी जिम्मेदारी को निभाते वे एक आदर्श विक्तित तो प्रिश्तुत किया ब्लाक अद्धेक्ष प्रात्मिक सिक्षक संग रविंद्र यादो ने कहा कुस्सम यादव बड़ी सरल और बेवहार कुसल महला थी वहान लोगों की भावना को बड़ा आदर करती थी इस उसर पर उद्धरास क्रपाशंकर स्याम्भिहारी वर्मा सत्य नरान यादो नौमी प्रशाद असोख पंडे उंकार श्रीपत वर्मा सहित अनिक प्रात्मिक संग के सिक्षक महजूद रहे कि कारक्रम के बार में बताईए मैं लेखक्यों कभी अटेवा का प्रदेश मंत्री विजय प्रताप यादव हूँ आज एक महान सिच्छी का स्वर्गी कुसुम यादो के के विशय में सोखसभा आयोजित की गई थी जो हमारे छेत्र के माननी विधायक डाक्टर संग्राम यादो की भावी थी और बहुत ही योग करतब वेनिष्ट सिच्छी का थी और हम लोगों का उनसे जुडाव था वह एक प्रतिमान चोड़ कर गई है इतने बड़े परिवार की महिला होकर भी वह अपने को कभी विद्याले से बंचित नहीं करती थी कभी बच्चों से बंचित नहीं करती थी वह हमेशा विद्याले जाया करते थी और बच्चों को पढ़ाने का कारी किया करते थी और अपने कर्तब के पालना करते थी उन्हीं के संदर्व में आज ये सोकसभा आयोजित की गई और हमारे सारे अधिहापकों ने सहर्ष इस चीज को स्विकार किया कि ये बहुत ही नेक कार है उचित कार है ऐसा किया जाना चाहिए क्योंकि ऐसा करने से हम लोगों को एक दिशा मिलेगी कि इतने बड़े परिवार की महिला जो एक सिच्छिका थी बेसिक सिच्छा में वह चाहती तो विध्याले नहीं भी जा सकती थी लेकिन वह ऐसा नहीं कि कभी अदिकारों का कभी दूरपियोग नहीं UNHO किया कभी स्वच्छंद नहीं रहीं और हमेशा अपने कर्तव का फालन किया ऐसे महां सिच्छिका को नमन करते हैं स्रद्धा सुमन अर्पेट करते हैं